अब हमने number of particles तो फाइंड कर रही हैं in terms of Fermi energy, but sometimes आपको पूछा जाता है number density find करना। Number density किसके इक्वल होगा? Number density होता है number of particles per unit volume. अब यहाँ पे अगर हम ए में देखें, ए में हमारे पास एक फैक्टर आ रहा होगा, ठीक है, क्योंकि ए, ए हमारा कहाँ से आया है? ए आया है हमारा डेंसिटी ऑफ स्टेट से। डेंसिटी ऑफ स्टेट का अगर हम फॉर्मूला ड्राइव करें तो वो कहाँ से आता है? हमारे पास नंबर ऑफ माइक्रोस्टेट्स किसके इक्वल होती हैं? नंबर ऑफ माइक्रोस्टेट होती हैं volume pi raise to power D by two, P raise to power D, D by two का फैक्टोरियल और H raise to power D. इसको ई, ई की टर्म्स में लेके आएंगे, फिर डेरिवेटिव कर देंगे, तो इसका डेरिवेटिव क्या होता है? Density of states. तो यहाँ पे एक हमारे पास वॉल्यूम की टर्म आ रही है, तो यहाँ पे ए में भी हमारे पास वॉल्यूम की टर्म आएगी। तो हम क्या करते हैं, ए से वॉल्यूम वाली टर्म को बाहर निकालते हैं, ठीक है, तो इसको हम लिख देते हैं वी। तो वी को छोड़ के जो बाकी टर्म है उसको हम क्या मानते हैं? ए, ठीक है, बाकी जितने भी कांस्टेंट है उसको हम क्या मानते हैं? ए। तो यहाँ से number density किसके इक्वल आ जाएगी? Number density हो जाएगी A S by D E F raise to power D by S, ठीक है। तो हम number of particles in terms of Fermi energy निकाल सकते हैं, फिर हमारे पास number of particle, number density in terms of Fermi energy भी फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। अब उसके बाद हम क्या कर सकते हैं, अब हमने निकालनी है Average energy. Average energy को हम ground state energy भी बोल सकते हैं, ground state energy को zero point energy भी बोल सकते हैं। क्यों? क्योंकि हम बात कर रहे हैं जीरो केल्विन पे। जीरो केल्विन पे सारे के सारे ये क्या है, ग्राउंड स्टेट में है, और ये क्या है, एम्प्टी है हमारे पास। तो ये जितने भी हम निकाल रहे हैं ये number of particles, ये क्या है, जब ये सारे ग्राउंड स्टेट में प्रेजेंट है तो इसको हम जो इसकी एनर्जी निकल के आएगी पार्टिकल्स की वो क्या होगी, ground state energy या फिर Average energy, ठीक है, या फिर इसको हम zero point energy भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो अब अगर हमने न-, एनर्जी फाइंड करनी है, ठीक है, तो एनर्जी हमारी किसके इक्वल होगी, एनर्जी किसके इक्वल हो सकती है? एनर्जी हमारी होगी कि कितने number of particles हैं, जैसे ये है यहाँ पे N one number of particles हैं, इस लेवल की एनर्जी you one है, यहाँ पे N two number of particles हैं, यहाँ पे इस लेवल की एनर्जी कितनी है you to. ऐसे ही यहाँ पे N three number of particles हैं और इसकी एनर्जी कितनी है you three. अब यहाँ पे आप टोटल एनर्जी के लिए क्या करोगे, इत-, इनको मल्टीप्लाई करोगे प्लस इनको मल्टीप्लाई करोगे और प्लस इनको। अब अगर हमारे पास कंटिन्यूअस का केस है तो आप क्या करोगे, इसको N one into U one और यहाँ पे क्या कर दोगे डी यू लगा दोगे, ठीक है। तो यहाँ ऐसे हम टोटल एनर्जी फाइंड कर सकते हैं, टोटल एनर्जी फाइंड कर सकते हैं। तो सिमिलरली अब हमने यहाँ पे करना है number of particles, total number of particles कितने हैं हमारे पास, ये, तो यहाँ पे हो जाएगा F of E, G of E, D E, but हमने क्या करना है, साथ में एनर्जी लेवल को मल्टीप्लाई करना है। तो एनर्जी लेवल हमारे पास क्या है, ई। हम ईच एनर्जी को हमने ऐसे माना है कि इस लेवल की एनर्जी ई है, अगर इसकी ई प्लस डी ई है तो इसमें, ठीक है, इस एनर्जी लेवल में हमारे पास कितने नंबर ऑफ, इस एनर्जी इंटरवल में हमारे पास कितने number of particles आ रहे हैं, इतने, ठीक है। और इस लेवल की एनर्जी कितनी हो गई हमारे पास, ई हो गई, ठीक है, इंटरवल डी ई है। टोटल फाइंड करने के लिए क्या करोगे, जीरो टू इन्फानाइट कर दोगे, क्योंकि एनर्जी की वैल्यू तो कुछ भी हो सकती है। अब सेम एफ ऑफ ई की, की जो हमने अभी वैल्यू लिखी थी, एफ ऑफ ई की वैल्यू क्या लिखी थी, इसकी वैल्यू वन होगी जब E zero to E F के बीच में लाई करेगा, जीरो होगी अगर एनर्जी ई एफ से ग्रेटर होगी, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या बन जाएगा, zero to E F, E F of E की value one into G of E की वैल्यू ए। अब यहाँ पे ए में से हम क्या कर सकते हैं, वॉल्यूम वाली टर्म को आउटसाइड लिख लेते हैं, ठीक है, क्योंकि अगर number of particles पर, पर यूनिट वॉल्यूम निकालना हो या फिर number density, अगर यहाँ पे भी एनर्जी डेंसिटी निकालनी हो तो हमें वॉल्यूम की जरूरत पड़ेगी, तो हम यहाँ पे वी आउटसाइड निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे भी वी आ जाएगा, फिर E raise to power D by S minus one, ये हमारी डेंसिटी ऑफ स्टेट्स की वैल्यू है, और साथ में डी ई, ठीक है। अब यहाँ से, अ, अगर हम इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करें तो u is equal to ये ए और वी तो बाहर आ जाएंगे, ई ई, ठीक है, बेस सेम है, पावर्स ऐड करोगे तो क्या बच जाएगा, सिर्फ zero to E F E raise to power D by S into D E. अब इसकी इंटीग्रेशन कर दो, A V E raise to power D by S plus one by D by S plus one, इंटीग्रे-, limits put करोगे जीरो टू ई एफ, ठीक है। तो हमारे पास Average Energy ये आ गई। अब यहाँ पे अपर और लो, अब लोअर लिमिट पुट करोगे तो जीरो, अपर लिमिट पुट करोगे तो क्या आ जाएगा, ई एफ। तो U is equal to A V E F raise to power D by S plus one, और यहाँ से क्या आ जाएगा, इसका एलसीएम लोगे तो ये आ जाएगा S by D plus S, ठीक है। तो ये आ गई हमारे पास Average Energy की वैल्यू। ये क्या है, Average Energy या zero point energy या फिर इसे ground state energy भी बोल सकते हैं, ठीक है। अब हमने अगर एनर्जी डेंसिटी निकालना हो तो कैसे आ जाएगा, एनर्जी डेंसिटी किसके इक्वल हो जाएगा, U by N, ठीक है। तो ये हो जाएगा S A by D plus S E F raise to power D by S plus one, ठीक है। अब हमने number of particles भी निकाल लिए हैं, Average Energy भी निकाल ली है। अब हम थर्ड निकाल सकते हैं average energy per particle, average energy per particle, averge energy per particle. तो ये किसके इक्वल होगी, average energy U by particle means N. तो यू की वैल्यू क्या है, ये S A V E F raise to power D plus one by D plus S by N की वैल्यू ये गिवन है V A S by D E F raise to power D by S plus one. तो यहाँ से ये तीनों कैंसिल, ठीक है। तो हमारे पास, अ, सॉरी यहाँ पे सिर्फ ये है, ठीक है, यहाँ पे E F raise to power D by S है। तो यहाँ से इसको सॉल्व करेंगे, ये डी ऊपर D by D plus S, E F की यहाँ पे डी बाई एस है, ऊपर लेके जाओगे ये कैंसिल हो जाएगा, तो सिर्फ ई एफ बचेगा। तो Average Energy per particle किसके इक्वल है, D by D plus S E F, ठीक है। तो ये तीन रिलेशंस बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ये आपको लर्न होने चाहिए, ठीक है। ये ई के साथ कैसे वेरी करते हैं, सिर्फ आपको ये बहुत मेन रिजल्ट क्या है, सिर्फ कि number of particles E F के साथ कैसे वेरी कर रहे हैं और Average Energy ई एफ के साथ कैसे वेरी कर रही है और number of particles average energy per particle कैसे वेरी कर रहे हैं ई एफ के साथ, ठीक है। तो अब यहाँ पे अगर हम देखें number of particles वेरी कर रहे हैं ई एफ के साथ, डी बाई एस के साथ, Average Energy ई एफ, यहाँ पे वॉल्यूम लिख लो, ठीक है, क्योंकि वॉल्यूम वाली टर्म आ रही है, E F raise to power D by S plus one और Average Energy per particle कैसे वेरी कर रही है ई एफ के साथ, ठीक है। अब यहाँ पे आपको अगर ये तो हमने ई एफ के साथ वेरिएशन निकाली है, अगर आपको temperature के साथ वेरिएशन पूछी जाए कि number of particle temperature के साथ कैसे वेरी कर रहे हैं, Average Energy temperature के साथ कैसे वेरी कर रही है, Average Energy per particle temperature के साथ कैसे वेरी कर रही है, वो भी आप निकाल सकते हो। सिर्फ आपने क्या करना है, ई एफ को के बी टी पुट कर दो, ठीक है। ई एफ को के बी टी पुट करोगे, के बी क्या है, बोल्ट्जमैन कांस्टेंट, तो ये एक कांस्टेंट है, तो ई एफ temperature के साथ वेरी करती है, तो ये वाले एक्सप्रेशन क्या हो जाएँगे, ये वाले एक्सप्रेशन को आप लिख सकते हो ऐसे ही V T raise to power D by S, सिर्फ ई एफ की जगह पे टी करना है। इसकी वेरिएशन बहुत सिंपल है, ठीक है। N is directly proportional to V T raise to power D by S, U directly proportional to V T raise to power D by S my, uh, S plus one, और U by N is directly proportional to T, ठीक है। तो ये ई एफ के साथ वेरिएशन है और सेम ही वेरिएशन होती है temperature के साथ, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स हैं क्योंकि ये बोजोन के लिए भी काम करते हैं और ये फर्मियोन्स के लिए भी काम करते हैं और क्लासिकल के लिए आता है तो उसके लिए भी ये वाले रिजल्ट काम करते हैं। तो ये एक जनरलाइज फॉर्मूला है कि जैसे मर्जी पार्टिकल्स आ जाएं, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पे हमारे पास एक और टर्म आती है, एक और टर्म क्या आती है कि प्रेशर, ठीक है, प्रेशर Average Energy के साथ कैसे वेरी करता है। जो इसका सिर्फ जनरलाइज फॉर्मूला बता रही हूँ, प्रेशर किसके इक्वल होता है, S by D U by V. Pressure की वेरिएशन देखो ऐसे होती है, प्रेशर किसके इक्वल होता है, एस बाई डी। एस की वैल्यू आपको पता है टू या फिर वन हो सकती है, डी क्या है, डायमेंशंस है, यू क्या है, Average Energy, वी क्या है, वॉल्यूम, तो Average Energy पर पार्टिकल। तो हमारा प्रेशर का जनरलाइज फॉर्मूला ये होता है, ठीक है। अब इसी में हमारे पास एक और वेरिएशन हो सकती है, वो क्या हो सकता है, हमें पता है कि जो स्पेसिफिक हीट है एट कांस्टेंट वॉल्यूम ये किसके इक्वल होता है, D U by D T at constant volume. तो आपने क्या करना है, यू का डेरिवेटिव कर दो temperature के साथ तो आपको सी वी पता चल जाएगा। यू का डेरिवेटिव करोगे टी के साथ तो सिर्फ अगर हम प्रोपोर्शनैलिटी देखें, कांस्टेंट टर्म को इंक्लूड नहीं कर रहे हैं, तो ये आ जाएगा, एक पावर कम हो जाएगी तो डी बाई एस आ जाएगा, ठीक है। तो सी वी temperature के साथ ऐसे वेरी करता है, ठीक है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, ठीक है। आपको सी वी पता चल गया, सी पी निकाल सकते हो क्योंकि C P minus C V is equal to R होता है, ठीक है। मेयर्स फॉर्मूला यूज करके आप सी पी की भी वेरिएशन निकाल सकते हो temperature के साथ, ठीक है। तो इतने रिजल्ट्स, ठीक है, ये आपको कंडेंस में भी काम आएंगे और जब आप स्टैट एंड थर्मो करोगे वहां पे भी काम आएंगे। इस पे, इस पे बहुत इंपॉर्टेंट एक क्वेश्चन आ, आ चुका है, अ, मे बी नेट दिसंबर 2019 में आया था, ठीक है। तो ये जो फॉर्मूलेज हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है।